दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे kaju kasata roll. बहुत इजी और घर पे बनाने का तरीका हम देखेंगे इस वीडियो में। वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में घंटी वाले बटन को भी ज़रूर ऑन कर ले ताकि आप सभी को ऐसी हलवाई वाली वीडियोस मिलती रहे। चलिए फिर बनाना स्टार्ट करते हैं kaju kasata roll. बहुत ईजी रेसिपी है, घर के हिसाब से मैं इस बार बता रहा हूँ सभी को। सबसे पहले हमें काजू चाहिए होगा, तो काजू बिल्कुल साफ वाला, परफेक्ट वाला हमें एक कप के करीब लेना है। अगर मैं ग्राम में बताऊं तो ये 250 ग्राम है, 250 ग्राम। उसके बाद एक मिक्सी वाले जार में डाल के इसका एक पाउडर बनाना है। मिक्सी को लगातार नहीं चलाना है ताकि इसका ऑयल ना निकले, न तो अगर ऑयल निकल निकल जाएगा तो हम ऐसे जब छन्नी में डाल के इसको छानेंगे तो ये छनाएगा नहीं। तो हम क्या करेंगे, इसे मिक्सी को एक बार बंद करेंगे, फिर चलाएंगे, फिर बंद करेंगे, फिर चलाएंगे, ऐसा करके हम इसको पीसेंगे। उसके बाद छन्नी में डाल के इसको हम एक पाउडर, जो फाइन पाउडर है उसको छान लेंगे और जो बचा हुआ रहेगा उसको फिर से हम मिक्सी में पीस लेंगे। और फिर बाद में जो लास्ट में बच जाए इसे आप किसी सब्जी वगैरह में या फिर शाही पनीर वगैरह घर में बनाए तो उसमें आप डाल सकते हैं। और ये हमारा बिल्कुल फाइन पाउडर बिल्कुल बन के रेडी है। ये देखिए बिल्कुल काजू का पाउडर बन के रेडी है। इसे हम रखते हैं थोड़ी देर के लिए साइड में। एक पैन रखेंगे हम गैस पे, इसमें हमें चीनी चाहिए। चीनी भी हमें उतना ही चाहिए जितना हमने काजू का यूज़ किया है, लेकिन मैंने थोड़ा सा चीनी कम डाला है। मैंने सिर्फ 200 ग्राम चीनी डाला है और उसका आधा 100 ml पानी डाला है। अब दोनों को अच्छे से हम करेंगे मिक्स और इसे उबलने तक का हम वेट करेंगे। इसे उबालने के बाद एक मिनट और उबालना है ताकि इसके अंदर एक तार बन जाए। तार बनाने से क्या होगा, मतलब कि काजू का जब हम बर्फ़ी या फिर काजू की मिठाई बनाते हैं तो इसको डो जैसा बनाने के लिए तार बनाने की ज़रूरत पड़ती है।
तो एक दो मिनट
के बाद आप ऐसे चेक करें, अगर ऐसे तार बन रहा है तो इसका मतलब बिल्कुल परफेक्ट, हमारी चाशनी बिल्कुल बन के रेडी है। ये देखिए ऐसे बिल्कुल अच्छे से तार बनना चाहिए, मतलब हल्की तार नहीं, बिल्कुल ऐसे टाइट वाला तार बनना चाहिए। और साइड में ऐसे जब चाशनी जमने लग जाए ना, ऐसे क्रिस्टलाइज होने लग जाए, तो इसका मतलब है कि ये बिल्कुल रेडी है। एक चम्मच हम डालेंगे घी। इसमें आप घी चाहे कोई भी डाल सकते हैं, मैंने यहाँ पे देसी घी डाला है। उसके बाद जो काजू का पाउडर हमने पीस के रखा था वो हम इसके अंदर डाल देंगे। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो पे रखना है और इसे तब तक मिक्स करना है जब तक कि ये बिल्कुल अच्छे से पक ना जाए। मिक्स करने के बाद आपको एक मिनट और इसे पकाना है हल्का सा बिल्कुल लो फ्लेम पे, ताकि ये बिल्कुल डो जैसा रेडी हो जाए। ये देखिए थोड़ा सा इलायची का पाउडर मैंने डाला है, आप चाहो तो केवड़ा वाटर, रोज़ वाटर भी इसके अंदर डाल सकते हो। ये देखिए अब मैं इसको एक मिनट तक पकाने के बाद गैस को कर दूंगा बंद। लो फ्लेम पे एक मिनट पकाया है। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको एक बार चेक करेंगे ताकि हम बिल्कुल कंफर्म कर सके कि हमारी जो बर्फ़ी है या फिर जो ये मिठाई है काजू रोल, ये बिल्कुल रेडी है। तो थोड़ा सा प्लेट में मैंने निकाल लिया। उसके बाद मुझे थोड़ा सा लूज़ लग रहा था तो मैंने गैस को ऑन करके दोबारा से थोड़ा सा पकाया, फिर गैस बंद कर दिया। और ये देखिए ऐसे थोड़ा सा हम अपने फिंगर में लेके चेक करेंगे, अगर ये बिल्कुल अपने फिंगर में ऐसे घूम रहा है, आपके फिंगर में बिल्कुल ना चिपके, तो इसका मतलब है बिल्कुल रेडी है। तब आपको गैस बंद करना है, मतलब चेक करने के बाद गैस बंद करना है। तो मुझे पता था इसीलिए मैंने पहले गैस बंद कर दिया है। अभी ये बिल्कुल रेडी है। तो जैसे जैसे ये ठंडा होता जाएगा ये इस तरह से डो जैसा बनना स्टार्ट हो जाएगा। देखिए बिल्कुल इस तरीके से ये टाइट हो जाएगा। तो अब हमें क्या करना है, बस इसे थोड़ा सा और ठंडा करना है। उसके बाद हम इसे निकाल लेंगे किसी भी बोर्ड पे या फिर किसी प्लेट में। ये देखिए ये ठंडा हो चुका है। अगर ये पैन में कुछ ज़्यादा ही चिपक जाए और पैन से ना निकले तो हल्का सा पैन को गर्म करेंगे तो निकल जाएगा। वैसे ज़्यादा नहीं चिपकता है, बस हल्का सा पैन को चाहे गर्म कर लें तो जो बाकी का चिपका हुआ है वो भी निकल जाएगा। तो अब जब हम इसका प्रोसेस स्टार्ट करेंगे ऐसे मैश करने का, तो ये थोड़ा सा गर्म होगा और इस तरह से आपको अच्छे से मैश करना है, मिक्स करना है, ताकि ये बिल्कुल इस तरह से स्मूथ हो जाए। और इसके हमें दो पार्ट में डिवाइड कर लेना है, मतलब दो पार्ट में कर लेना है। अगर आपको दो फ्लेवर का बनाना है, एक ही फ्लेवर का बनाना है फिर तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये इलायची वाला फ्लेवर है। अगर आपको दो फ्लेवर करना है तो दो कलर भी ऐड करना होगा इसके अंदर। एक तो हमने यहाँ पे वाइट ही रखा है, एक में हम क्या करेंगे थोड़ा सा केसर वाला कलर ऐड करेंगे और केसर भी इसके अंदर थोड़ा सा ऐड करेंगे। आप चाहो तो ओनली केसर ऐड कर सकते हो, केसर से थोड़ा बहुत कलर आएगा लेकिन बहुत ज़्यादा कलर नहीं आएगा, थोड़ा सा केसर वाला कलर ऐड करना होता है। हलवाई करते हैं इसलिए मैं बिल्कुल हलवाई की तरह बना रहा हूँ, तो बिल्कुल हलवाई जैसा ही मैं कलर भी ऐड कर रहा हूँ थोड़ा सा। ये देखिए मिक्स करने के बाद अब ये थोड़ा सा केसरी कलर हो गया और एक वाइट है हमारे पास। अब एक पॉलीथीन लेंगे, उसके ऊपर हमने ऑयल लगाया है थोड़ा सा। अब ये जो वाइट वाला पार्ट है इसको अपने हाथ में थोड़ा सा और मिक्स करें ताकि ये स्मूथ हो जाए और उसके बाद इसे थोड़ा सा हमें बेलना है, मतलब बहुत ज़्यादा बेलने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा सा फैलाना है। जितना थिकनेस या मोटाई जितना आपको रखना है इसका उतना आप रख सकते हो। ये देखिए मैंने इसको थोड़ा सा ऐसे फैला दिया और इसको थोड़ा सा मैंने स्क्वायर की तरह शेप जो है वो दे दिया है हाथ से। उसके बाद जो हमारे पास दूसरा है वो हम ऐसे थोड़ा सा लंबा करेंगे, ये देखिए इस तरह से, और इसको बिल्कुल ऐसे रोल कर लेंगे, रोल की तरह हम बना रहे हैं ना। अभी ये थोड़ा सा गर्म है तो इसलिए थोड़ा सा लूज लग रहा है, लेकिन जैसे जैसे ये ठंडा होता जाएगा ये काफ़ी ज़्यादा टाइट हो जाएगा। ये देखिए अब इसे हम रोल की तरह बिल्कुल इस तरह से रोल कर देंगे। ये देखिए बिल्कुल ऐसे करना है और इसे इसी पॉलीथीन के अंदर रैप करके थोड़ी देर के लिए ऐसे ही छोड़ देना है, मतलब दो तीन मिनट के लिए, बहुत ज़्यादा नहीं, दो तीन मिनट इसको ऐसे ही रहने देंगे ताकि थोड़ा सा ये टाइट हो जाए। फिर हम इस रोल को थोड़ा सा रोल करके बड़ा करेंगे। देखिए दो तीन मिनट हो चुके हैं। अब दो तीन मिनट के बाद हम क्या करेंगे, इसको ओपन करेंगे थोड़ा सा, क्योंकि ये थोड़ा सा टाइट हो गया है, मतलब दो तीन मिनट के लिए जब छोड़ते हैं तो थोड़ा सा टाइट हो जाता है, और लेकिन अभी इतना ज़्यादा टाइट नहीं हुआ कि हम इसको रोल ना कर सके। तो इसे हम थोड़ा सा ऐसे बड़ा कर देंगे और शेप जो आपको देना है, जैसे मैंने गोल शेप रखा है, आप चाहो तो इसको ट्रायंगल बना सकते हो, इसको स्क्वायर में रख सकते हो, जैसे भी करना है आप इसे रख सकते हो। उसके बाद वापस से पॉलिथीन में रैप करना है और इसे रख देना है 10 मिनट के लिए फ्रिज में। 10 से 15 मिनट फ्रिज में रखने के बाद थोड़ा सा टाइट हो जाएगा, मतलब कटिंग करने के लायक ये हो जाएगा। देखिए बिल्कुल ये टाइट हो गया है। अब हम इसको कट कर सकते हैं पीसेस में। तो जैसे भी पीसेस आपको पसंद है, तो चौड़ाई मोटाई के हिसाब से बता रहा हूँ, जैसे भी आपको पसंद है वैसे आप इसे काट सकते हैं। मैंने बिल्कुल सिंपल तरीके से कट किया है, जैसे नॉर्मली हम दुकानों पे कट करते हैं वैसे काटा है। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट रोल बन के रेडी है। अब हम क्या करेंगे, इसे हम एक प्लेट में रखते हैं और इसके ऊपर थोड़ा बहुत कटे हुए पिस्ता बादाम वगैरह डालेंगे और ये बिल्कुल रेडी हो जाएगा। दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आप सभी को हमारा चैनल पसंद है, ऐसी और वीडियोस देखना चाहते हो हलवाई स्टाइल वाली, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में घंटी वाले बटन को भी ज़रूर दबाएं और उसके बाद हमारे चैनल पे जितनी भी वीडियो अपलोड होंगी वो सारी नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचती रहेगी। देखिए कितना सॉफ्ट और कितना परफेक्ट रोल है और ये बिल्कुल बनके रेडी है। इसको आप किसी भी तरह से गार्निश कर सकते हो, जैसे भी आपको पसंद हो वैसे आप इसे कर सकते हैं और इसे घर में ज़रूर बनाएं। तो ऐसे ही हलवाई भी बनाते हैं, ऐसे ही आप लोग भी घर में बना सकते हो। और हाँ, अगर आप सभी को हमें Facebook वगैरह पे देखना पसंद है तो Facebook पे भी आप हमें देख सकते हो। हमारा चैनल सोनी किचन आप सर्च करेंगे तो आ जाएगा। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.